नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है। एक तरफ आईएनडीआईए अलायंस हिंदू धर्म, सनातन, प्रभु श्री राम को गालियां देने का काम कर रहे हैं, लेकिन राहुल गांधी आर्टिकल लिख करके ये बताने की कोशिश में जुटे हुए हैं कि वो कितने बड़े हिंदूवादी हैं। ये दोहरापन उस वक्त ज्यादा सामने आया जब हिंदू समाज को बांटने के लिए किस तरीके से rajya sabha का इस्तेमाल किया गया। बिहार की राजनीति में ब्राह्मण वर्सेस राजपूत एक नया खेल खेला जा रहा है। आरजेडी के नेता manoj jha ने जिस तरह का शर्मनाक बयान दिया, उससे बिहार की जनता नाराज है। क्यों? क्योंकि जिस हिसाब से राजनीति इस पे हो रही है वो न बिहार के लिए बेहतर है और ना ही देश के लिए। आज हम इस पे चर्चा करेंगे। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की एक तेज तर्रार लीडर, बिहार विधानसभा में दरभंगा के गौरा बौराम से एमएलए हैं, swarna singh जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
पहले तो नमस्कार मनीष जी और आपके व्यूअर्स को भी नमस्कार।
ये बताइए कि ये जो अचानक से जातिवादी राजनीति बिहार में जो शुरू हुई है, ये क्या लगता है, ये कितना जघन्य है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगी कि ये एक रचा रचाया कंट्रोवर्सी है। जैसे कि आप जैसे मीसा भारती हैं, मीसा भारती भी तो विधान rajya sabha में है, अब manoj jha हैं, तो क्यों मीसा भारती भी तो बोल सकती थी कुछ। जैसे ये कविता को पढ़ा गया तो मीसा भारती भी बोल सकती थी, लेकिन ये manoj jha, झा को ही क्यों चुना गया? क्यों झा?
तो आपको कहने का मतलब है कि ये एक साजिश के तहत इनसे बुलवाया गया है।
एकदम साजिश है ये, ये रचा रचाया आरजेडी जदयू का एकदम रचा रचाया साजिश है। वो लोग चाहते हैं हिंदुत्व में आग लगाना चाहते हैं, हिंदुत्व में दुश्मनी फैलाना चाहते हैं। क्यों राज, राजपूत और ब्राह्मण ही लड़ेगा, क्यों सवर्ण लोग ही लड़ेंगे? आपको क्या कहना का मतलब था झा से बुलवाना? और जो इस मामले में जो तीन दिन बाद आया, वो चेतन आनंद का ही क्यों आया बोलना? कोई और भी बोल सकते थे। वो चेतन आनंद का ही आ, कुछ भी उस पे, उस कंट्रोवर्सी पे बोलना आया क्यों भाई? क्यों, क्यों ये आग लगाना चाहते हैं हिंदू में? बिहार में आग क्यों लगाना चाहते हैं राजपूतों और ब्राह्मण में?
तो आपको कहने का मतलब है कि आरजेडी चुनाव में ये जातिवाद फैला करके वोट गार्न करना चाह रही है।
बिल्कुल, देखिए मनीष जी, ये जातिवाद पूरी पूरे तरीके से पूरी बिहार जानती है कि ये जातिवाद ही फैलाना चाहते हैं, पूरे जातिवाद से अपना इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, अपना वोटिंग कराना चाहते हैं। आप देखिए, आपके सामने अभी तीन दिन पहले एक दलित महिला के साथ जो हादसा हुआ,
क्या हादसा हुआ था?
हादसा हुआ था बस पंद्रह सौ के लिए उस उस नारी को, उस महिला को नंगा करके और उसके मुंह पे पेशाब कराया गया, ऐसा कराया गया। तो आप सोचिए, इस मुद्दे को नहीं उठा के आप इस जातिवाद के, ये कोई मुद्दा है? ये ब्राह्मण और राजपूतों का कोई मुद्दा है उठाने का कि आप, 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 आप आपस में ही राजपूत और ब्राह्मण को लड़वा रहे हैं? आप देखिए, आपको मुद्दा उठाना उठाइए। आपकी सरकार क्या कर रही है? क्या कर रही है आरजेडी और जदयू की सरकार? आप उस महिला के पास जाइए, देखिए उसका ये आप कोई नहीं गया, कोई उसका पूछने वाला नहीं है।
कोई नहीं गया,
वो उस महिला को बुरी तरह से टॉर्चर किया गया है।
ये देखिए, ये देश में क्या होता है, किस तरह से नैरेटिव गढ़ा जाता है। एक और इस तरह की घटना अलग राज्य से आई जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी। किस तरीके से पूरे देश में इस खबर को लेकर के बवाल मचाया गया। बिहार में ऐसी घटना घटी है, लेकिन इसके ऊपर कोई बोलने वाला नहीं है। लेकिन मुझे, हाँ,
ने बीच में मैं बोलना चाहूंगी मनीष जी कि मणिपुर की घटना को तो इतना हाईलाइट किया गया, हाँ। इतना बोला गया, वहां पे इतना एक्शन हुआ, इतना विद्रोह हुआ, इतना हुआ, लेकिन बिहार में क्या आधे से ज्यादा लोग इस इंसिडेंट को जानते भी नहीं है कि ये इंसिडेंट हुआ है, ऐसा हुआ है। क्या इसको खबर में नहीं आना चाहिए? क्या सरकार को कुछ नहीं करना चाहिए उस महिला के लिए?
या कोई एफआईआर, कोई पकड़ धकड़ के।
कोई कुछ नहीं, बस वो उसको इस केस को, इस इस मुद्दे को लोग सरकार दबा दी है।
मुझे एक बात बताइए कि ये जो manoj jha का जब बयान आया तो उसमें कोई राजपूत समुदाय की तरफ से कोई विरोध हुआ या नहीं हुआ?
देखिए, पहले दिन तो मनीष जी को तीन दिन तक तो कोई नहीं आया, कोई विवाद नहीं हुआ। फिर आनंद मोहन के बेटे जो आरजेडी से है, चेतन आनंद जी, वो आ गए। उन्होंने बहुत बड़ा भड़काऊ बयान दिया। जब उनसे भी कुछ नहीं हुआ, सब लोग शांत थे, सब राजपूत ब्राह्मण शांत थे, तो आनंद मोहन जी का बयान आ गया। तो इससे क्या हुआ, उससे भी लोग ऐसा नहीं है कि भड़क गए हैं, लेकिन भड़काने का कोशिश किया गया है, ये षड्यंत्र रचा गया है कि राजपूत ब्राह्मण भड़के।
और ये टेम्पलेट बना करके पूरे देश भर में जो है, कभी जाति सेंसस के नाम पे तो कभी इसके नाम पे है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये एक षड्यंत्र है जो कि ये इस सरकार का रचा हुआ षड्यंत्र है कि राजपूत ब्राह्मण सवर्ण लोग हैं जो भड़के और उनसे जो उनको फायदा हो सके वो फायदा निकाले।
तो इसका मतलब है आप ये समझिए कि क्या हुआ।
Manoj jha ने बयान दिया, वो आरजेडी के बोलने वाला, उसका विरोध करने वाला वो भी आरजेडी का, उनके पिताजी भी आरजेडी के Lalu Yadav को अपने राजनीतिक गुरु बताने वाले व्यक्ति, और जब इसके बाद कुछ नहीं हुआ तो उसके समर्थन में भी जो लोग आए कि इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए, ये भड़काने के काम में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के लोग भी सामने आ गए। अब ये तो साफ-साफ नजर आ रहा है, जैसा कि आप बता रही हैं कि एक साजिश के तहत भड़काने की कोशिश की गई, लेकिन वो उसमें फेल हो गए।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल फेल हो गए काम।
लेकिन मुझे बताइए कि कुछ बीजेपी के लोगों का भी बयान आया, जैसे बबलू आनंद का बयान आया, उसको क्या बताएंगे आप?
देखिए मनीष जी, बीजेपी यहाँ पे, बीजेपी का कोई स्टैंड नहीं है, यहाँ बीजेपी इस चीज़ में, इस षड्यंत्र में नहीं है। और जहाँ तक आप बबलू आनंद का बात कर रहे हैं, वो एक्सेप्शन है। और देखिए अभी तक कोई प्रवक्ता, बीजेपी प्रवक्ता, बीजेपी के बड़े सांसद, एमएलए, किसी का भी कोई भी बयान नहीं आया है, इसलिए बीजेपी इस कंट्रोवर्सी में नहीं है।
ये पूरा अवॉइड किया जा रहा है कि भाई,
पूरा अवॉइड किया जा रहा है। और ये अ, सोचा समझा जो आरजेडी और जदयू का जो साजिश है, इसमें बीजेपी क्यों है, बीजेपी क्यों पड़े? ये इस, बीजेपी का हम लोगों का एक ही संगठन में है, हमारा मोदी जी का नारा सबका साथ सबका विकास, हमारा कोई जातिवाद नहीं है, हम सब जाति के साथ हैं।
मुझे एक बात बताइए कि आपके बिहार में जो अशिक्षा मंत्री हैं चंद्रशेखर, वो आए दिन रामचरितमानस के ऊपर भी कुछ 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 बयान देते रहते हैं। कभी कह देते हैं वो जहरीला है, पोटासियम साइनाइड है, उसको फाड़ के फेंक देना चाहिए। ये इस तरह की बातें, तो क्या ये माना जाए कि ये लोग पूरी तरीके से हिंदुओं के खिलाफ बयान देकर के चुनाव में जाना चाह रहे हैं?
ये पूरा मैंने पहले भी कहा मनीष जी, ये इन लोगों का सोचा समझा षड्यंत्र है। इन लोग चाहते हैं कि हिंदुओं को बांट देना, हिंदुओं को बांट के अपना इलेक्शन को अपने फायदे में करना।
क्योंकि ये नीतीश कुमार भी अभी कुछ दिन अभी नजर आए, वो किसी मज़ार पे गए हुए थे टोपी वगैरह लगा करके। तो ऐसा नहीं लगता है कि भाई ये, ये जो नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा है, जिस तरीके से वहाँ पे जो महागठबंधन है वो एंटी हिंदू पूरा स्टैंड लेकर के राजनीति कर रही है, तो उसके जवाब में भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी?
देखिए, एक तो मैं कहना का चाहूँगी कि जो इन लोगों का अलायंस, इंडिया के गठबंधन का अलायंस का जो है, उन लोगों का एक ही मुद्दा है कि जातिवाद करो, जाति को बांटो और इलेक्शन में अपना मुनाफा कमाओ। लेकिन हमारा ऐसा कोई एजेंडा नहीं है। हम एक बहुत ही हमारा संगठन एक बहुत संस्कारिक संगठन है, जो कि हिंदुओं को क्या हर जाति को अपने साथ लेके चलता है। कोई भी जाति हो, दलित हो, ओबीसी, एसटी, एससी, राजपूत हो समाज हो, ब्राह्मण समाज हो, मुस्लिम समुदाय हो, कोई भी हो, इस संगठन को लेके चलता है। वो सबका साथ सबका विकास चाहता है। बीजेपी भी इस साजिश में शामिल नहीं है। इस इस साजिश से हम लोग काफ़ी दूर हैं। देखिए, ये जो संगठन जो है, जो आरजेडी और जदयू और इंडिया अलायंस का जो संगठन है, ये जो देश में जो करना चाह रहा है, ये जो समाज को बांटना चाह रहा है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी है, ये सब सारी चीज़ से हम लोग भी वाकिफ़ हैं। हम लोग के संगठन, हम लोग की संगठन जानती है इस सबसे, और हम लोग भी जानते हैं इस सबसे कैसे निपटना है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इस ज्वलंत मुद्दों के ऊपर राफ साफ आपने बताया कि किस तरीके से आरजेडी और जेडीयू ने साजिश के तहत हिंदुओं को लड़ाने की कोशिश में जुटे हुए हैं ताकि हिंदू बट जाए और ये चुनाव जीत जाए। आप देखिए, ये सिर्फ बिहार में नहीं हो रहा, ये काम तमिलनाडु में भी हो रहा है, यूपी में भी किया जाएगा, राजस्थान में भी होगा, मध्य प्रदेश में भी होगा। ये ढोंगी हिंदू बनकर आएंगे, हिंदुओं को लड़ाएंगे और चुनाव में लोगों को भ्रमित करने का काम करेंगे। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।